पिछले पिछले दो दिनों में हम लोगों ने जाना पदार्थ के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त किया, है ना। पदार्थ की परिभाषा देखा, पदार्थ किसको कहते हैं, पदार्थ के पदार्थ का भौतिक स्वरूप के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, पदार्थ का भौतिक स्वरूप क्या है, है ना। पदार्थ के कणों की विशेषताओं को हम लोगों ने जाना, ठीक है। पदार्थ की अवस्थाओं के बारे में जाना, पदार्थ की कितनी अवस्थाएं हैं ये हम लोगों ने जाना। कितनी अवस्थाएं हैं पदार्थ के? तीन अवस्थाएं, ठोस, द्रव और गैस, ठीक है। फिर इन सभी अवस्थाओं के बारे में हम लोगों ने विस्तृत जानकारी प्राप्त किया, ठीक है। आज हम लोग पढ़ेंगे क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है। हम लोग आज इस चीज़ को जानकारी, इस चीज़ की जानकारी प्राप्त करेंगे, क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है या नहीं बदल सकता है। जैसे अगर ठोस है, क्या वो ठोस से द्रव हो सकता है? अच्छा, हम लोग जो जल देखते हैं, पानी देखते हैं, पानी तीनों अवस्थाओं में पाई जाती है, हम लोग जानते हैं। जब वो बर्फ के रूप में हो तो ठोस हो जाता है, जब वो वाष्प बन जाता है तो वो क्या हो जाता है, गैस हो जाता है। अर्थात जल जो है तीनों ही अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव और गैस। जब जल के रूप में हो तो जल द्रव है, है कि नहीं। तो आज हम लोग देखेंगे क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है। यदि पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है तो कहते हैं अवस्था बदलने के दौरान जब उसकी अवस्था में परिवर्तन होता है उस वक्त पदार्थ के अंदर क्या होता है, <coughs> ये चीज हम लोग जानेंगे, ठीक है। अर्थात जब ठोस से अगर द्रव बनता है उस वक्त ठोस के अंदर क्या होता है इसकी भी जानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है। जानना चाहिए कि नहीं चाहिए? और ये भी तो जानना चाहिए कि जब अवस्था में परिवर्तन होता है तो पदार्थ के कणों पर क्या प्रभाव पड़ता है, है कि नहीं, ये चीज हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ाते हैं हम लोग। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि तापमान परिवर्तन का प्रभाव, अर्थात जब तापमान में परिवर्तन हो तो पदार्थ की अवस्था में क्या परिवर्तन होता है। जब हम लोग ठोस में तापमान को बढ़ाएंगे, तापमान अगर वृद्धि करेंगे तो क्या होगा, ठोस के कणों में गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। नहीं, हम लोग जानते हैं पदार्थ के कणों में गतिज ऊर्जा होती है। पिछले दिनों ने, दिनों में हम लोग ने जाना, पदार्थ के कणों में क्या होती है? गतिज ऊर्जा होती है। पदार्थ के कण निरंतर निरंतर गतिशील होते हैं, इसका मतलब है कि पदार्थ के कणों में गतिज ऊर्जा होती है। तो ठोस में हम यदि तापमान बढ़ाएंगे तो ठोस के कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। जब वो उनके कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी, ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो क्या हो जाएगा? कंपन करने लगेंगे। और ज़्यादा यदि हम लोग क्या करते हैं, उसमें तापमान देंगे तो क्या होगा? वो अपने जगह पर हिलने डुलने लगेंगे, है कि नहीं? और एक ऐसी स्थिति आएगी <coughs> उसको <coughs> और देंगे तापमान, और तापमान देंगे तो क्या हो जाएगा? जब बहुत ज़्यादा उसको तापमान दे देंगे, एक स्थिति आएगी कि वो आसानी से इधर उधर इधर उधर घूमेंगे, सैर सपाटे करेंगे, है कि नहीं? पदार्थ के कण इधर उधर अनियमित रूप से इधर उधर क्या करेंगे? गति करेंगे। जब इधर उधर गति करेंगे मतलब क्या हुआ? वो द्रव बन जाएगा। द्रव के कण ही तो इधर उधर गति करते हैं, है कि नहीं? तो आगे देखते हैं, कहते हैं तापमान बदलकर पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदला जा सकता है। ठीक है, समझ में आई बात? आगे एक इसको याद रखना, वह तापमान जिस पर ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है उसको गलनांक कहते हैं। ठोस में हम लोग गर्मी देंगे, मतलब तापमान देंगे, तापमान देंगे, इतना तापमान देंगे, इतना तापमान देंगे कि एक ऐसी स्थिति आएगी कि वो पिघल करके क्या हो जाएगा, पूरा बर्फ बन जाएगा। वो सॉरी, पिघल के क्या हो जाएगा, द्रव बन जाएगा, बनेगा। तो जिस तापमान पर ठोस पिघल के क्या हो जाए, द्रव बन जाए, उस तापमान को क्या कहेंगे हम लोग, गलनांक कहेंगे। ठीक है, जैसे बर्फ है, बर्फ को यदि हम लोग जीरो डिग्री गर्म करें, कितना degree, zero degree, zero degree Celsius अगर गर्म करें तो बर्फ पिघलना चालू हो जाता है। तो बर्फ का जो गलनांक हुआ वो है जीरो डिग्री सेल्सियस। ठीक है, याद रखोगे इसको, बर्फ का गलनांक कितना होता है? ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ज़ीरो डिग्री सेल्सियस या ये कहें दो सौ तिहत्तर दशमलव सोलह केल्विन, ठीक है। ज़ीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः केल्विन। तो सहूलियत के हम लोग, सहूलियत के लिए दशमलव के बाद वाला को नहीं लेते हैं, ठीक है, इतना याद रखोगे। तो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस बोलो या फिर दो सौ तिहत्तर केल्विन। केल्विन ये तापमान का एसआई मात्रक है, अंतर्राष्ट्रीय एसआई मात्रक है केल्विन। जैसे हम लोग मात्रक समझते हो जी, कपड़ा मापते हैं, कपड़ा लेते हैं, मीटर में माप के लेते हैं, है कि नहीं। कहीं दूर सफर जाते हो तो दूरी को किसमें मापते हो, किलोमीटर में मापते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से तापमान को हम लोग सेल्सियस या केल्विन में मापते हैं। बुखार होता है कि नहीं, तो बुखार होता है तो क्या बोलते हैं, जब बहुत ज़्यादा बुखार हो जाता है तो क्या शरीर गर्म हो जाता है। शरीर गर्म होना मतलब शरीर का तापमान बढ़ जाना। तो डॉक्टर साहब क्या करते हैं, वो थर्मामीटर यहाँ लगा के चेक करते हैं कि कितना डिग्री सर, कितना डिग्री बुखार हुआ है, बोलते हैं कि नहीं। तो बोलते हैं सौ डिग्री से पार कर गया, एक सौ दो डिग्री हो गया बुखार, एक सौ दो डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब ये हुआ कि शरीर का तापमान बढ़ गया। शरीर के ताप, तो तापमान को जो मापते हैं हम लोग डिग्री सेल्सियस में या फिर केल्विन में, ठीक है। ज़ीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन, इसको याद रखोगे। तो बर्फ का गलनांक क्या होता है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर केल्विन होता है, ठीक है। तो ठोस को हम लोग गर्म करेंगे, गर्म, जब बर्फ को गर्म करेंगे करेंगे करेंगे, एक स्थिति आएगी कि वो पिघल के क्या हो जाएगा, द्रव बन जाएगा, ठीक है। तो जिस तापमान पर ठोस क्या हो जाता है, पिघल कर द्रव बन जाता है, उसको हम लोग कहते हैं गलनांक कहते हैं। और गलने की जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को हम लोग संगलन कहेंगे, ठीक है। समझ में आया? हाँ, एक चीज और याद रखना है यहाँ, यहाँ देखो आ, क्या कहे हैं, वायुमंडलीय दाब पर एक केजी ठोस को उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे संगलन की प्रसुप्त या गुप्त ऊष्मा कहते हैं। इस चीज को समझने से पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग। देखो, जब हम लोग बर्फ को अगर गर्म करेंगे ना, बर्फ को जब हम लोग गर्म करेंगे तो देखेंगे जब वो गलना शुरू होगा, पिघलना शुरू होगा, उस वक्त हम तापमान देखेंगे कि कितना हुआ है, ठीक है। तो उस वक्त हम थर्मामीटर डाल के तापमान देख लेंगे कितना हुआ है।
उसके बाद ध्यान देना कि हम लोग इधर उसको उष्मा देते रहेंगे। मान लेते गैस चूल्हा में डाल देंगे और गैस ऑन करके छोड़ देंगे, वो जब तक पूरा बर्फ पिघल नहीं जाएगा ना, जब तक पूरा बर्फ पिघल के पिघल के द्रव नहीं बन जाता, पानी नहीं बन जाता है, जल नहीं बन जाता है, तब तक इस थर्मामीटर का, ये जो थर्मामीटर है ये बताएगा ही नहीं कि आप उष्मा दे रहे हैं। हम तो उसको आग दे रहे हैं, उष्मा दे रहे हैं, लेकिन ये बताएगा ही नहीं कि आप उष्मा दे रहे हैं। तो हो गई ना गड़बड़। हम तो गर्मी दे रहे हैं, उष्मा दे रहे हैं, लेकिन ये कह रहा है कि भैया नहीं दे रहे हैं आप, झूठ बोल रहा है, ये नहीं बोल रहा है, हम दे रहे हैं, ये कह रहे नहीं दे रहे हैं आप। तो भैया वो उष्मा गया कहाँ, कहाँ गया? गर्मी दे रहे हैं तो उस कढ़ाई में गर्मी गया और उस कढ़ाई से गर्मी कहाँ चला गया? बर्फ में गया। तो बर्फ में जाने के बाद वो अब बता ही नहीं रहा है कि गर्मी दे रहे हैं, उष्मा दे रहे हैं। तो ये उष्मा कहाँ चला जाता है? गायब हो जाता है। कहाँ गायब होता है? तो ये जो उष्मा है, हम लोग जानते हैं पदार्थ के कण जो है वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। मतलब ये है कि आकर्षण बल से क्या होते हैं, वो अंतराण्विक बल के कारण वो एक दूसरे को खींच के रखते हैं, है कि नहीं? तो वो जो हमने उष्मा दिया ना, वो उष्मा उसी काम में लग जाता है जब तक कि पूरे पदार्थ के पूरे कण पूर्ण रूप से द्रव नहीं बन जाता है, तब तक जो भी हमने उष्मा दिया वो उष्मा जो बाकी बचे ठोस के रूप में पदार्थ के कण होते हैं वो उष्मा उसमें चले जाते हैं। उसके बाद सभी के अंतराण्विक बल को क्या करते हैं, तोड़ते हैं। जो भी आकर, जो भी कण जो है वो जुड़े रहते हैं उसमें क्या करते हैं, वो उष्मा चले जाते हैं और उसके बाद उसको क्या करते हैं, उसके आकर्षण बल को तोड़ देते हैं। जैसे ही टूटेगा तो वो क्या होगा, आसानी से इधर उधर भटकने लगेंगे, ठीक है। तो वो जो हमने उष्मा दिया वो इस तरह से हम कह सकते हैं ना कि वो गुप्त उष्मा है। हमने उष्मा दिया लेकिन हमको दिखाई नहीं रहा है कि हमने उष्मा उसको दिया, तो ये हमारा हो गया क्या, गुप्त उष्मा। वही चीज इसमें कह रहे हैं कि वायुमंडलीय दाब पर, वायुमंडलीय दाब किसको कहेंगे? नॉर्मल जो वायु का दाब है वो हम लोग का वायुमंडल का जो दाब है, हमारे इसमें वायुमंडल है कि नहीं, तो इसका जो दाब है इसी का दाब को हम लोग वायुमंडलीय दाब कहेंगे, ठीक है। <coughs> तो बर्फ को अगर गर्म करोगे कहाँ, तो खुले में ही ना गर्म करोगे जी। तो वही कहते हैं कि वायुमंडलीय दाब पर एक केजी ठोस को उसके गलनांक पर, उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम लोग संगलन की प्रसुप्त या गुप्त ऊष्मा कहते हैं। समझ में आई बात? हमने जितना देर से ऊष्मा दिया, जितना उस ऊष्मा उन्होंने हम लोग को बताया ही नहीं मैंने दिया, ठीक है, तो वो ऊष्मा क्या कहलाएगा? संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा। संगलन क्या है? तो गलने की प्रक्रिया है। तो गलने की प्रक्रिया में जितना ऊष्मा हम लोग को देना पड़ा वो ऊष्मा संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा कहलाएगी, ठीक है, इसको याद रखना है। और फिर आगे लिखेंगे वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगता है उसको हम लोग क्या कहेंगे? क्वथनांक कहेंगे। जिस तापमान पर द्रव उबलना चालू हो जाता है, द्रव क्या होता है? उबलना चालू हो जाता है, तो उसको हम लोग कहेंगे क्वथनांक कहेंगे। पानी को जब हम लोग 100 डिग्री सेल्सियस गर्म कर देंगे, कितना डिग्री? 100 डिग्री सेल्सियस, तो क्या होगा? पानी उबलना चालू हो जाएगा। मतलब हुआ पानी का जो क्वथनांक है, पानी का क्वथनांक, जल का क्वथनांक वो 100 डिग्री सेल्सियस है। कितना डिग्री? 100 डिग्री सेल्सियस। या फिर इसको अगर केल्विन में बदल, देखो सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए 273 जोड़ देंगे। सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए 273 जोड़ देंगे। तो इसमें क्या, इसको केल्विन में बदलेंगे तो 273 जोड़ देंगे, 100 में 273 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? 373 केल्विन, ठीक है। और केल्विन को अगर सेल्सियस में बदलेंगे तो केल्विन को सेल्सियस में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, 273 घटा देंगे। जैसे दो तीन सौ तिहत्तर केल्विन को सेल्सियस में बदलना है तो 373 में से 273 घटा देंगे तो बचेगा कितना, 100 डिग्री, 100 बचेगा, वो मेरा सेल्सियस हो जाएगा, 100 डिग्री सेल्सियस। दो सौ तिहत्तर केल्विन को, दो सौ तिहत्तर केल्विन को यदि सेल्सियस में बदलना है तो 273 में से 273 घटा देंगे तो वो हो जाएगा डिग्री सेल्सियस में, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलो क्या कहें, तो जल को जब हम लोग 100 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो वो उबलना चालू हो जाएगा, ठीक है। अब जब उबलना चालू हो जाएगा तो उबलने के ही साथ साथ ऐसा नहीं है कि वो पूरा उड़ जाएगा, उड़ेगा नहीं उड़ेगा। तो कहते हैं ये तो हो गया क्वथनांक। फिर ठीक इसी तरह जैसे संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा होती है, ठीक उसी तरह से वायुमंडलीय दाब पर एक केजी द्रव को उसके क्वथनांक पर वाष्प में बदलने के लिए जितनी उसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम लोग वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहते हैं या फिर वाष्पीकरण की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। इस पॉइंट को याद रखोगे। सहूलियत के लिए मैंने ये दोनों को सेम कर दिया है, ठीक है। अब यहां देखो, जिस तरह से ठोस को गर्म कर रहे थे, ठोस को गर्म करने के दौरान जब वो द्रव बनना चालू हुआ था तो अपने गलनांक पर पहुंच गया था। उसके बाद थर्मामीटर हम लोगों को बता ही नहीं रहा था कि हम लोग उष्मा दे रहे हैं। ठीक उसी तरह से जब द्रव उबलना चालू होगा, उबलना चालू होगा, उसके बाद, उसके बाद जो हम लोग उष्मा देंगे, उसके बाद वो, वो भी नहीं बताएगा कि उष्मा दे रहे हैं, ठीक है, वो भी नहीं बताएगा जब तक कि वाष्प के रूप में उड़ना चालू नहीं हो जाता है। ठीक है, समझ में आई बात? तो ठीक उसी तरह से जिस तरह से ठोस में जो गुप्त ऊष्मा लगा, ठीक उसी तरह से द्रव से वा-, वाष्प में बदलने के लिए, द्रव से वाष्प में बदलने के लिए भी गुप्त ऊष्मा की जरूरत होती है। उसको हम लोग कहते हैं वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। ठीक है, द्रव को क्वथनांक पर, द्रव को गर्म कर रहे हैं, उसके क्वथनांक पर पहुंच गया, उसके बाद और, और नहीं बता रहा है कि ऊष्मा दे रहे हैं। ठीक है, तो वाष्प में बदलने तक के लिए जितना ऊष्मा और चाहिए हुआ, जितना देना पड़ा, उसको हम लोग कहेंगे वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा। ठीक है, इसको याद कर लेना है। तो हम लोगों ने समझा यहां क्या क्या समझा, क्या क्या जाना कि तापमान अगर परिवर्तन हो, क्या जाना कि तापमान बदलकर या तापमान का पर, पर, तापमान परिवर्तन का प्रभाव जो है पड़ता है किसमें, पदार्थ की अवस्था परिवर्तन में। हम ये कहेंगे कि तापमान बदलकर पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदला जा सकता है। हम लोगों ने ये चीज जाना। ठीक है, यही चीज है। ठोस है, ठोस में हम यदि ऊष्मा देंगे, ठोस को अगर ऊष्मा देंगे तो क्या बन जाएगा, द्रव बन जाएगा। द्रव को जब हम लोग और ऊष्मा देंगे तो वो गैस बन जाएगा, है ना। ठीक उसी तरह से गैस को अगर हम लोग ठंडा कर दें, ठंडा गैस को अगर ठंडा कर देंगे तो क्या बन जाएगा, द्रव बन जाएगा। द्रव को अगर और ठंडा करें तो क्या हो जाएगा, क्या बन जाएगा, ठोस बन जाएगा। ठीक है, यही चीज लिखा है। अब देखो बात यह है, हर चीज, हाँ एक बात और याद रखना है कि सभी चीज, ऐसा नहीं है कि सब चीज जो है ना सबको गर्म करेंगे और वो द्रव बन जाएगा। जैसे लकड़ी, लकड़ी को अगर हम लोग गर्म करेंगे तो क्या वो द्रव बन जाएगा? नहीं बनेगा। हर चीज नहीं, इसीलिए कहते हैं कि तापमान बदलकर पदार्थ को एक अवस्था से दूसरे अवस्था में बदला जा सकता है। बदल देंगे सभी पदार्थ को, ऐसा नहीं, पदार्थ की अवस्था को बदला जा सकता है। ठीक है, उसके बाद देखो आगे क्या दे, द्रव अवस्था, द्रव अवस्था में यह देखो, द्रव अवस्था से, द्रव अवस्था में, या इधर द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस और वापस ठोस में बदलने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। कुछ ऐसे वस्तुएं होती हैं, कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो, जिसको हम लोग अगर, अ, तापमान बढ़ाएंगे, जिसको अगर गर्मी देंगे तो वो क्या होगा, वो ठोस से द्रव नहीं बनेगा, बल्कि सीधा ठोस से गैस बन जाएगा। ठोस से सीधा क्या हो जाएगा, गैस बन जाएगा, ठीक है, या फिर गैस से सीधा ठोस में परिवर्तित हो जाएगा। तो इस प्रक्रिया को हम लोग ऊर्ध्वपातन कहेंगे। ठोस से, अ, ठोस से द्रव होने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहेंगे, संगलन कहेंगे। ठोस से द्रव होने की प्रक्रिया को संगलन कहेंगे और ठोस से सीधा गैस में होने की प्रक्रिया को हम लोग कहेंगे ऊर्ध्वपातन कहेंगे, ठीक है। तो कुछ ऐसे होते हैं पदार्थ होते हैं जैसे कपूर, ठीक है। कपूर को हम लोग जब जलाएंगे ना, कपूर को जब गर्म करेंगे तो वो सीधा गैस बन जाएगा, वो द्रव नहीं बनेगा, ठीक है। चलो यहाँ तक हम लोगों ने जाना कि तापमान परिवर्तन का प्रभाव किस तरह से पड़ता है अवस्था परिवर्तन में, नहीं। अब हम लोग देखेंगे दाब परिवर्तन का भी प्रभाव पड़ता है। दाब परिवर्तन, दाब परिवर्तन का भी प्रभाव पड़ता है पदार्थ के अवस्था परिवर्तन में। तो कहते हैं कि दाब बढ़ाने, दाब बढ़ाने या घटाने से पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन हो सकता है। दाब को बढ़ाने से, ठीक है, या घटाने से पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन हो सकता है। दाब के बढ़ने, क्या कहा, दाब के बढ़ने, दाब के बढ़ने और तापमान घटने से, तापमान घटने से गैस द्रव में बदल सकती है। गैस किस में बदल सकती है? द्रव में ब-, बदल सकती है। इसको कैसे समझेंगे? देखो द्रव, अ, गैस है, गैस के पदार्थ के कणों में गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है, और उसके बाद क्या होती है, पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करती है। पदार्थ के कणों की विशेषताओं के बारे में हम लोग पढ़ा ना कि नहीं पढ़ा? तो पदार्थ के कण, अ, गैस के जो कण होते हैं वो काफ़ी दूर दूर होते हैं, उसके गैस के कणों के कणों में जो है, कणों की गतिज ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है। तो गतिज ऊर्जा ज़्यादा होने का मतलब हुआ कि उनके, उन कणों में ऊष्मा ज़्यादा है, तापमान ज़्यादा है। उसके तापमान को हम यदि घटा दें, तापमान यदि हम लोग घटा देंगे तो गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगा, घट जाएगा। और अब जैसे इतना ज़्यादा क्षेत्र में, इतना ज़्यादा क्षेत्र में गैस है और इन गैस में, इन गैस के कणों में गतिज ऊर्जा ज़्यादा है, तो इन सब के कणों की गतिज ऊर्जा को हम कम कर देंगे, अर्थात तापमान को कम कर देंगे, ठीक है, और सबको दबा देंगे, मतलब सबको दा, दाब डालेंगे तो क्या हो जाएगा, सबको जब दाबेंगे, दाब डालेंगे तो ये सिकुड़ ना जाएगा जी, एक जगह आ जाएगा। एक जगह जब नज़दीक आ जाएगा तो दाब से हमने क्या किए, गैस के कणों को एक साथ लेके आ गए, ठीक है, बहुत ज़्यादा को एक जगह लेके आ गए। अब जब हम उन्हें उसका तापमान को घटा दिया, तापमान के घटने से क्या हो जाएगा, वो कण आपस में मिल जाएंगे, तो क्या बन जाएंगे, द्रव बन जाएंगे। आगे बात समझ में? तो वही कह रहा है कि दाब के बढ़ने और तापमान घटने से गैस द्रव में बदल जाएगा। ठीक उसी तरह से दाब के घटने से दाब को घटा देंगे, जैसे बहुत ज़्यादा इसको दाब के रखे थे उसको घटा देंगे, दाब को घटा देंगे और तापमान को बढ़ा देंगे, तो फिर क्या हो जाएगा, द्रव से गैस बन जाएगा। ठीक है, <clears throat> समझ में आई बात? तो यहाँ देखो एक और <coughs> चीज, जब वायुमंडलीय दाब का माप एक एटमॉस्फेयर हो, क्या हो, एक एटमॉस्फेयर हो, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड द्रव अवस्था में आए बिना सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है, जिस कारण से ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ भी कहते हैं। इसको याद रखना, शुष्क बर्फ किसको कहते हैं, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। वैसे तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस से अवस्था में पाई जाती है, है कि नहीं, लेकिन जब ये ठोस अवस्था में हो तो उस वक्त इस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग शुष्क बर्फ भी कहते हैं। ठीक है, <clears throat> क्या कहा, जब वायुमंडलीय दाब का माप एक एटमॉस्फेयर हो, एटमॉस्फेयर क्या है, तो ये गैसीय दाब का मात्रक है, गैसीय दाब का मात्रक है। वैसे दाब का जो मात्रक है वो है पास्कल, यानी लिखिए दाब का ऐसा ही मात्रक है पास्कल। जिस तरह से आ, तापमान का एसआई मात्रक है केल्विन, ठीक उसी तरह से दाब का एसआई मात्रक है पास्कल, ठीक है। और गैसीय दाब, गैसीय दाब का जो मात्रक है वो है एटमॉस्फेयर। वायुमंडलीय दाब तो जानती ही हो, वायुमंडलीय दाब जो वायुमंडल का जो दाब है, इस वायुमंडल में हवा का जो दाब है वही, ये पूरा हवा है ना जी, तो हमारे ऊपर जो हवा है उस हवा का दाब है कि नहीं है, उस हवा का दाब है हम पर, तो वही जो दाब है वो वायुमंडलीय दाब कहलाता है, ठीक है। <clears throat> और समुद्र की जो सतह है ना, समुद्र होता है तो समुद्र की सतह पर जो वायुमंडल का दाब होता है वो एटमॉस्फेयर होता है, ठीक है। समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया ना? चलो हाँ, <clears throat> एक चीज और, इस चीज को इसको याद रखना है। ठोस दिए हैं, ठोस से तीर का निशान देखो, ठोस से द्रव में बदलना संगलन कहलाता है। ठोस से द्रव में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को संगलन कहेंगे, और द्रव से ठोस होने की प्रक्रिया को हम लोग जमना कहेंगे। द्रव से ठोस होने की प्रक्रिया को जमना कहेंगे। द्रव से गैस होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहेंगे। द्रव से गैस में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहेंगे, और गैस से द्रव होने की प्रक्रिया को संघनन कहेंगे। गैस से द्रव में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को संघनन कहेंगे, ठीक है। उसके बाद ठोस से सीधा गैस, ठोस से सीधा गैस होने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहेंगे। ठोस से सीधा गैस, ठोस से गर्म गैस, द्रव नहीं, ठोस से सीधा गैस होने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन, या फिर गैस से सीधा ठोस में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहेंगे। इसको भी याद रखना है, ठीक है। इन सारे चीज़ों को याद कर लोगे अच्छी तरह से, फिर कल इन चीज़ों को मैं पूछूंगा तुम लोगों से, ठीक है। आप सबसे इन चीज़ें, ये सारी चीज़ें पूछूंगा और अच्छी तरह से समझ लो। एक बार नहीं होता है, वीडियो रिकॉर्ड हो गया, इनको कई कई बार देख करके भी अच्छी तरह से समझ जाओ। जहाँ फिर दिक्कत हो फिर दोबारा पूछ सकते हो। तब तक के लिए इतना ही।